हाई गाईज मेरा नाम है जतना गर्वाल आप जुड़ चुके हैं दबुल ओफ दलास्टी चैनल के साथ सुबह हमने बात करी थी कि कैसे रिलाइंस इंडस्ट्री इसके वैसे निफ्टी ड्रैक कर रहा है और कहीं नहीं हो सकता है कि 15-400 पर रीटेस्टिंग हो हम देख रहें क्लोजिंग होते होते हैं कि निफ्टी आपका फ्लाइट ही है बिलकुल सो बहुत सारे अलगलग शेर्स हैं जो कॉंट्रिब्यूट कर रहे हैं इस राली अंदर हमने देखा ITC कैसे अपने एक अच्छे खास से मैं कहूंगा 52 वीक हाई के उपर है इस समय और भी शेर्स चल रहे हैं मार्केट के अंदर हमने कुछ ताम पहले गोडरेस्ट प्रॉपर्टीज की बात करी थी जो कहीना कर रहा है कि 1200 लेवल के राउंड उसका बॉटम हो सकता है हमने कुछ टैम पहले लूपें की बात करी थी इस चानल पे वो भी बहुत अच्छा लग रहा है लेवल्स पे तो बहुत सारी शेर्स हैं पर मैं आपसे बार-बार कह रहा हूं कि मेरे खाल से क्रेक्शन ओ बाइंग आप फुली डिप्लॉइड में पस बिल्कुल एक्सेस कैश नहीं है इन लेवल्स पे थोड़ा बहुत इदर उदर अब रोटेट ही कर रहे हैं जो बेटर ऑपर्चुनिटीज दिख रहे हैं आपर मार्जिन ओ से जाधा लग रहा है बट मैं आप लोगों से भी य अच्छा लग रहा है और उन चीजों पर नजर रखें अगें इस नोट आप बाइंग रेकमेंडेशन पर से बट जो मैं कर रहा हूं या जो हम क्लाइंट को एडवाईस कर रहे हैं वो मैं आपको यह बता रहा हूं क्लाइंट के पोटफोलियो में सब में थोड़ा थोड़ आ रहा है मैंने आप लोगों से बात करी थी कि कैसे आटो सेक्टर बहुत अच्छा लग रहा है तो हम उन चीजों पर फोकस कर रहे हैं और यह जो शेर्स बहुत ज्यादा ठंडे पड़ गए हैं या जो बहुत ज्यादा रन-ब कर चुके हैं उनके अंदर आप नजर बनाए रहे हैं तो हम इस तरीके से समय काम कर रहे हैं and then you can take your own call but I do believe कि सारी बात सच है देखो स्टाइगफलेशन इंफलेशन यह वो बट यूएस मैं आपको बताता हूँ बेवकूफियां so interest rate बढ़ाते जा रहे है 75 basis point increase आया था इस बर inflation control में नहीं आ रही है क्यों क्योंकि supply side खत अब supply side ठीक करो तो चलो अपने interest rate बढ़ा दी है अब inflation तो चली रही है तो कैलिफोर्निया बगरा में announce हुआ हजार डॉलर per person की inflation को बीट करने के लिए पैसा और चापने से inflation होती है फ्री पैसा बाटने से inflation होती है तो inflation control भी कर रहे हैं इंफलेशन खुद बढ़ा भी रहे ह बिल्कुल दिमाग घुम चुका है कभी-कभी समझ नहीं आता कि किस तरीके से काम कर रहे हैं कभी-कभी मतलब क्या करना चाहरे हैं आप Ukraine को aid भी दे रहे हो बहुत जादा और फिर आप कही ना कहीं कह रहे हो कि वहां पर जो war चल रहे है उसके वाज़ से बड़ी दिक्कत है So I am very very confused as to what US wants to do I think they are confused as well बहुती खराब leadership लग रहे है मुझे बहां से और उसका कहीं ना कहीं global impact सभी देशों प्यार है सभी देशों पर इंडिया तो बहुती safe position में है फिर भी So I am buying I am not worried में को पता है कि हम इससे भार आएंगे छे महीने बारा महीने यह नहीं पता और हो जकता है एक दो महीने मार्किट तो चलना शुरू करीदे Ground भी आप इंडिया में जाके देखोगे आपको कोई recession के science कहीं पर भी नहीं दिखेंगे So that would be it I'll see you in the next one Bye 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 Jai Hind